नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गिरिडीह में बोली कल्पना सोरेन, हेमंत सोरेन को षड्यंत्र कर भेजा जेल। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने कहा है कि अभी संघर्ष का समय है, इसलिए पार्टी के तमाम कार्यकर्ताओं को पूरी ताकत से लड़ाई लड़नी है। वर्तमान समय में दुश्मन को समझने की जरूरत है, क्योंकि दुश्मन भाई को भाई से लड़ाकर व चाचा को भतीजे से लड़ाकर घर में घुसने का काम करेगा। अभी संघर्ष का समय इसलिए है कि पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को षड्यंत्र के तहत जेल में डालने का काम किया गया। ये बातें उन्होंने मंगलवार को उत्सव उपवन में गांडे विधानसभा क्षेत्र के झामुमो कार्यकर्ताओं के साथ संवाद कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। कल्पना सोरेन ने कहा है कि मैं अपने आप को भाग्यशाली समझती हूँ कि कार्यकर्ताओं के अनुभवों, सुझावों व शिकायतों को सुनने का मौका मिला है। बाबा शिबू सोरेन के वक्त से जुड़े लोगों के अनुभव को सुनकर काफ़ी अच्छा लगा है कि वह यहाँ के राजा थे, राजा हैं और राजा रहेंगे, यह आप लोगों ने सुनिश्चित कर दिया है। उन्होंने कहा है कि बाबा की यह कर्मभूमि रही है, इन्होंने यहाँ से अपना राजनीतिक सफर शुरू किया था। उन्होंने पुराने कार्यकर्ताओं से चुनाव जीतने का आशीर्वाद मांगा है। गुमला से दस हजार घूस लेते अमीन श्रवण कुमार अरेस्ट। रांची एसीबी की टीम ने मंगलवार को गुमला के भरनों से दस हजार रुपये रिश्वत लेते अमीन श्रवण कुमार को अरेस्ट कर लिया है। बिना रिश्वत लिए जमीन को ऑनलाइन करने को तैयार नहीं था, इसके लिए उसने पचास हजार रुपये घूस की मांग की थी। पीड़ित ने इसकी शिकायत रांची के भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो से की है। इसके आलोक में एसीबी की टीम ने कार्रवाई की और उसे गिरफ्तार कर लिया। बता दें, रांची एसीबी की टीम मंगलवार को कार्रवाई करने गुमला जिले के ब्लॉक पर स्थित अमीन श्रवण कुमार के क्वार्टर में पहुंची। कुम्हारो गांव निवासी अनिल उरांव की शिकायत पर एसीबी ने अंचल अमीन को घूस लेते पकड़ लिया है। तीन से चार महीने पहले मौजा कुम्हारों के खाता उनचास की सोलह एकड़ जमीन ऑनलाइन कराने के लिए अंचल कार्यालय में आवेदन दिया था। पूर्वी सिंहभूम से छह बाइक से ग्यारह लाख कैश बरामद। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर पुलिस कड़ाई से गाड़ियों की जांच कर रही है। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले में पुलिस को वाहनों की तलाशी क्रम में मंगलवार को 11 लाख रुपए से अधिक कैश मिले हैं। कोवाली थाना क्षेत्र के तिरिंग चेक पोस्ट से पुलिस ने वाहन चेकिंग के दौरान छह बाइक से ग्यारह लाख सोलह हजार पाँच सौ पचास रुपये बरामद किए हैं। इधर खूंटी जिले में भी पुलिस द्वारा वाहनों की तलाशी में एक लाख से अधिक कैश, सोना व एक किलो चांदी बरामद की गई। बता दें, पूर्वी सिंहभूम जिले के एसएसपी ने कैश बरामदगी को लेकर जानकारी दी है। पूर्वी सिंहभूम पुलिस मंगलवार को वाहनों की जांच कर रही थी। इसी दौरान छह बाइक सवार गुजर रहे थे, इनके वाहनों की तलाशी ली गई। इस दौरान छह बाइक से ग्यारह लाख रुपए से अधिक कैश मिले हैं।
मौसम में बदलाव, दो दिन में बढ़ेगा तापमान। झारखंड का मौसम एक बार फिर करवट लेने वाला है। कई दिनों तक गर्मी से राहत देने के बाद तापमान एक बार फिर बढ़ने वाला है। अधिकतम तापमान से दो दिन में तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड की वृद्धि हो सकती है। मौसम विभाग ने यह जानकारी दी है। बता दें, रांची स्थित मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि अगले तीन दिन तक झारखंड में कहीं कहीं वर्षा होगी, लेकिन दो दिन में अधिकतम तापमान तीन से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ जाएगा। वहीं इसके बाद अचानक तापमान में चार से पाँच डिग्री सेंटीग्रेड तक गिरावट आने की संकेत है। मौसम वैज्ञानिक ने बताया है कि झारखंड के दक्षिण तथा मध्य भागों यानी रांची, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां एवं सिमडेगा जिलों में 10 और 11 अप्रैल को कहीं कहीं तेज हवाओं का झोंका चलेगा। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा रहने का अनुमान है। केंद्र ने मुख्य चुनाव आयुक्त को दी जेड श्रेणी की वीआईपी सुरक्षा। केंद्र ने मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को जेड श्रेणी की सुरक्षा प्रदान की है। जानकारी के अनुसार केंद्र सरकार ने संभावित खतरों के मद्देनजर मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को सुरक्षा देने का फैसला किया है। उन्हें सशस्त्र कमांडो की जेड श्रेणी की वीआईपी सुरक्षा दी गई है। खबरों की माने तो केंद्रीय गृह मंत्रालय की ओर से केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल को इस कार्य के लिए करीब 40 से 45 कर्मियों जवानों की एक टुकड़ी उपलब्ध कराने की ज़िम्मेदारी दी गई। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार खुफिया एजेंसी आईबी की ओर से कुछ इनपुट मिला था, जिसके आधार पर गृह मंत्रालय उन्हें यह सुरक्षा कवर देने का निर्णय लिया है। दुमका में अनियंत्रित कार ने सगी बहनों को कुचला। दुमका शहर के रेलवे स्टेशन के समीप सोनवा डंगल मोहल्ले में दो सगी बहनों को अनियंत्रित कार ने कुचल दिया है। इसमें एक बहन की मौत हो गई, जबकि दूसरी गंभीर रूप से घायल हो गई है। ग्रामीणों ने चालक की पिटाई कर दी, जिससे उसकी भी हालत गंभीर है। बताया जा रहा है कि सुबह दो बहनों को कार ने कुचल दिया, दोनों गंभीर रूप से घायल हो गई। हादसे के बाद स्थानीय लोगों ने कार चालक को पकड़कर बेरहमी से पीट दिया। हादसे की सूचना मिलते ही मुफसिल और नगर थाना पुलिस मौके पर पहुँची है। कुर्मी को एसटी का दर्जा देने की मांग पर पीएमओ ने मांगी रिपोर्ट। झारखंड, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में कुर्मी जाति को अनुसूचित जाति में शामिल करने की मांग को लेकर प्रधानमंत्री कार्यालय ने गंभीरता दिखाई है। झारखंड आंदोलनकारी सह पूर्व सांसद शैलेंद्र महतो ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पत्र लिखकर कुर्मियों को आदिवासी का दर्जा देने की मांग की थी। पीएमओ ने संज्ञान लेते हुए आदिवासी मंत्रालय को रिपोर्ट देने को कहा है। आदिवासी कल्याण मंत्रालय ने झारखंड, पश्चिम बंगाल व उड़ीसा सरकार के अधिकारियों से इस संबंध में रिपोर्ट मांगी है। आदिवासी मंत्रालय ने झारखंड व उड़ीसा के एससी, एसटी, माइनॉरिटी एवं बैकवर्ड क्लास वेलफेयर डिपार्टमेंट के सचिव व बंगाल के बैकवर्ड क्लास वेलफेयर डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को पत्र लिखा है।
सेना की जमीन पर बाउंड्री कर कब्जे का प्रयास, पंद्रह हिरासत में। जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र के हेसांग कचनार टोली में सेना की जमीन पर मंगलवार को एक समुदाय के लोग बाउंड्री कर रहे थे। अवैध रूप से बाउंड्री करने के मामले में पुलिस ने पंद्रह लोगों को हिरासत में लिया है। बताया जाता है कि बाउंड्री होने की सूचना पर सेना के अधिकारियों ने कई बार जगन्नाथपुर थाना प्रभारी को फोन किया, लेकिन जगन्नाथपुर थाना प्रभारी शांति समिति की बैठक में व्यस्त थे। जब थाना प्रभारी ने सेना के अधिकारियों की बात नहीं सुनी तो अधिकारियों ने एसएसपी को फोन किया। एसएसपी के कहने पर थाना प्रभारी ने गश्ती दल वहां भेजा और अवैध रूप से बाउंड्री कर रहे पंद्रह लोगों को हिरासत में ले लिया है। बाउंड्री कर रहे लोगों ने पुलिस को बताया है कि वह ईदगाह की जमीन है और वह वर्षों से वहां ईद की नमाज अदा करते आए हैं। इसी कारण उन लोगों ने इस जमीन पर बाउंड्री करने की बात कही है। रिम्स निदेशक को सशरीर हाजिर होने का निर्देश। रिम्स में बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के मामले में जवाब दायर नहीं होने पर हाईकोर्ट ने नाराजगी जताई है। बता दें, झारखंड हाईकोर्ट ने रिम्स में बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने और एमआरआई मशीन सहित अन्य चिकित्सीय उपकरण को ऑपरेशनल रखने को लेकर दायर जनहित याचिका पर सुनवाई की। जस्टिस रंगन मुखोपाध्याय व जस्टिस दीपक रोशन की खंडपीठ ने मामले की सुनवाई के दौरान पाया है कि कोर्ट के निर्देश के बाद भी प्रतिवादी रिम्स निदेशक की ओर से जवाब दायर नहीं किया गया। इस पर खंडपीठ ने कड़ी नाराजगी जताते हुए निदेशक को सशरीर उपस्थित होकर जवाब देने का निर्देश दिया। मामले की अगली सुनवाई 10 अप्रैल को होगी। अंडर 19 क्रिकेट में जमशेदपुर को हराकर रांची ने लगाई जीत की हैट्रिक। जेएससीए स्टेडियम में चल रहे अंतर जिला अंडर 19 क्रिकेट टूर्नामेंट के सुपर लीग के आखिरी मुकाबले में रांची ने जमशेदपुर को 17 रन से हराकर जीत की हैट्रिक लगाई है। पहले बल्लेबाजी करते हुए रांची ने सभी विकेट खोकर एक सौ छियानवे रन बनाए हैं। टीम के लिए यश राठौर ने 50 व विवेक ने उनचालीस रन बनाए। विशेष ने तीन जबकि दुर्गेश और चेतन ने दो दो विकेट लिए हैं। जवाब में जमशेदपुर की टीम एक सौ उनासी रन बनाकर आउट हो गई। इसमें अक्षत ने तिरपन, आयुष ने बत्तीस और आदित्य ने सत्ताईस रन बनाए। वहीं अमन और टीयर्स ने दो दो विकेट लिए हैं। यश राठौर को मैन ऑफ the match का पुरस्कार भी दिया गया है। झारखंड हाई कोर्ट का केंद्र से सवाल, क्या बांग्लादेशी घुसपैठी पर सीएए के तहत हो सकती है कार्रवाई? झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस एन प्रसाद व जस्टिस ए के राय की खंडपीठ में बांग्लादेश से सटे राज्य के जिलों में हो रही घुसपैठ के खिलाफ दाखिल जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने केंद्र सरकार से जवाब मांगा है। अदालत ने पूछा है कि क्या केंद्र सरकार सीएए के तहत संताल क्षेत्र के पाँच जिलों में बांग्लादेशी घुसपैठियों पर सीधी कार्रवाई कर सकती है या नहीं, ताकि घुसपैठियों को चिन्हित कर उन्हें वापस भेजा जा सके।
अदालत ने इस बिंदु पर केंद्र सरकार को शपथ पत्र दाखिल करने का निर्देश दिया है। मामले में अगली सुनवाई 2 मई को निर्धारित की गई है। बता दें, इसके तहत पड़ोसी देश के कुछ अल्पसंख्यकों को नागरिकता दी जानी है। अदालत को यह भी बताया गया है कि साहिबगंज, पाकुड़, दुमका, गोड्डा व जामताड़ा क्षेत्र में बांग्लादेशी घुसपैठियों की संख्या बढ़ती जा रही है। यह लोग आदिवासी आबादी को बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहे हैं, इसलिए झारखंड में बसे बांग्लादेशियों पर अंकुश लगाने की जरूरत है। अधिकारी की जांच में फंस गए गुरुजी, हेडमास्टर के कक्ष में गप्पे मार रहे थे शिक्षक। प्रयास सह प्रोजेक्ट इम्पैक्ट की वास्तुस्थिति की पड़ताल करने को लेकर राज्य स्तरीय टीम का विभिन्न जिलों के स्कूलों में निरीक्षण मंगलवार को भी जारी रहा। निरीक्षण के क्रम में गड़बड़ियां पाए जाने पर तीन स्कूलों के प्रधानाध्यापकों के विरुद्ध कार्रवाई की अनुशंसा टीम ने की है। वहीं एक स्कूल में शिक्षकों के प्रधानाध्यापक के कक्ष में गप्पे मारते पकड़े जाने पर स्कूल के प्रधानाध्यापक एवं चौदह शिक्षकों के वेतन पर रोक लगाने की अनुशंसा की गई। अनुशंसा मिलने के बाद झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने प्रधानाध्यापक एवं शिक्षकों के वेतन पर रोक लगाने का आदेश जारी कर दिया है। बता दें, समीक्षा के दौरान राज्य स्तरीय टीम ने शिक्षकों, प्रधानाध्यापकों और वार्डन को प्रोजेक्ट इम्पैक्ट के अनुपालन में लापरवाही बरतने के मामले में फटकार लगाते हुए पंद्रह दिनों के अंदर स्कूलों की स्थिति में सुधार लाने का निर्देश दिया है। जेपीएससी ने जारी किया सिविल सेवा परीक्षा का आंसर की। झारखंड लोक सेवा आयोग ने संयुक्त असैनिक सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता बैकलॉग परीक्षा 2017 का अंतिम मॉडल उत्तर जारी कर दिया है। आयोग ने पूर्व में जारी औपबंधिक मॉडल उत्तर में 17 प्रश्नों के उत्तर में संशोधन किया है। पूर्व में जारी इन प्रश्नों के उत्तर गलत मिले थे। अभ्यर्थियों से प्राप्त आपत्तियों की समीक्षा के बाद आयोग ने उन प्रश्नों के उत्तर में संशोधन किया है। आयोग ने औपबंधिक मॉडल उत्तर पर अभ्यर्थियों से 5 फरवरी तक आपत्तियां मांगी थी। आयोग ने जिन प्रश्नों के उत्तर में संशोधन किया है उनमें ग्यारह प्रश्न सामान्य अध्ययन के पहले प्रश्न पत्र था, छह प्रश्न सामान्य अध्ययन के दूसरे पत्र के हैं। झारखंड में त्रिकुट पर्वत पर जल्द बनेगा नया रोपवे। झारखंड का एकमात्र रोपवे देवघर के त्रिकुट पर्वत पर है। यह काफी रोमांचकारी था, कारण सतह से 44 डिग्री पर पहाड़ की चोटी से जुड़ा था। दो साल से पर्यटक यहां नहीं आ रहे। इसी बीच सुखद सूचना यह आई है कि त्रिकुट पर्वत पर अब नया रोपवे बनेगा। यह विशेषज्ञ की सलाह पर पर्यटन विभाग ने विचार किया है। सरकार इस विचार को फैसले में परिवर्तन करने की तैयारी कर रही है। अभी विशेषज्ञों ने बातचीत में अपना पक्ष रखा है, जिसमें रोपवे के ऑन the spot निरीक्षण को आधार बताया गया है। राम जन्मोत्सव को लेकर भगवामय हो गया खूंटी। भगवान श्री राम के जन्मोत्सव को लेकर पूरे खूंटी जिले में हर्ष का माहौल है। क्या शहर और क्या गांव, हर ओर श्री राम वीर हनुमान के ध्वज लहरा रहे हैं। अयोध्या में भगवान श्री राम लला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद इस क्षेत्र में रामनवमी को लेकर जबरदस्त तैयारी की जा रही है। विभिन्न रामनवमी समितियां और अखाड़ाधारी राम जन्मोत्सव को भव्यतम बनाने के लिए लगातार प्रयास में लगे हैं। कहीं श्री राम, माता सीता, भाई लक्ष्मण और भक्त हनुमान की झांकियां निकालने की तैयारी हो रही है, तो कहीं अस्त्र शस्त्र चालन और शोभा यात्रा को सफल बनाने में राम भक्त लग गए हैं।
रामनवमी को लेकर मंदिरों को भी आकर्षक ढंग से सजाया जा रहा है। बता दें, खूंटी जिले में रामनवमी महोत्सव का इतिहास छियासी वर्ष पुरानी है। रामनवमी की पहली शोभा यात्रा उन्नीस सौ उनचालीस में निकाली गई थी। गढ़वा में गेहूं की फसल में लगी आग, चार एकड़ फसल जर कर खाक। गढ़वा जिले के मेराल थाना क्षेत्र में मंगलवार को गेहूं की खड़ी फसल में अचानक आग लग गई। आग लगने से करीब चार एकड़ में लगी फसल जलकर खाक हो गया। ग्रामीणों ने कड़ी मकसद के बाद आग पर काबू पाने का प्रयास किया है। बताया जा रहा है कि मेराल में गेहूं की खेत में अचानक आग लग गई। आग इतनी तेजी से फैली कि देखते ही देखते मेराल पूर्वी पंचायत के फुलवारी टोला में चार किसानों के खेतों में खड़ी करीब चार एकड़ गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। घटना के संबंध में भुक्तभोगी किसान रामराज मेहता, रामलाल मेहता, राहुल मेहता और सरजू मेहता ने बताया है कि खेत में पक्का हुआ गेहूं की फसल में अचानक आग लग गई। तेज आंधी की वजह से देखते ही देखते करीब चार एकड़ में लगी गेहूं की फसल जलकर राख हो गया। सरहुल पर्व को लेकर ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव। 11 अप्रैल को सरहुल पर्व को लेकर शहर की ट्रैफिक व्यवस्था में बदलाव किया गया है। ट्रैफिक एसपी द्वारा जारी सूचना के अनुसार सरहुल शोभा यात्रा जिन क्षेत्रों से गुजरता है वहां ट्रैफिक बदलाव किया गया है। इस अवसर पर रांची शहर क्षेत्र में 11 अप्रैल की सुबह छह बजे से लेकर रात्रि साढ़े बारह बजे तक भारी वाहनों का प्रवेश निषेध रहेगा। सभी भारी वाहन रिंग रोड होकर परिचालन होगा। वहीं कांके रोड, रातू रोड, बोड़िया रोड होते हुए रेडियम चौक, शहीद चौक, अल्बर्ट एका चौक से मेन रोड सुजाता मुंडा चौक होते हुए सिरमटोली सरना स्थल तक जाता है। नामकुम खूंटी रोड, बिरसा चौक, डोरंडा की ओर से आने वाली सरहुल शोभा यात्रा ओवरब्रिज सुजाता चौक, मुंडा चौक होकर सिरमटोली सरना स्थल तक जाता है। भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने ट्रिपल टेस्ट को ठंडे बस्ते में डाला। नेता प्रतिपक्ष नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी ने कहा है कि भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने नगर निकाय चुनाव को टाला है। ट्रिपल टेस्ट को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया। राज्य सरकार पिछड़ा, दलित और आदिवासी विरोधी है। बाउरी प्रदेश भाजपा मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। बाउरी ने कहा है कि बीते दिनों रोशनी खलको की जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने तीन हफ्ते के भीतर चुनाव कराने के निर्देश दिए थे, लेकिन राज्य सरकार ने ट्रिपल टेस्ट के बहाने समय पार करते हुए याचिका खारिज करने की अपील की है। राज्य सरकार की मंशा साफ नहीं, ये सरकार नगर निकायों के माध्यम से भ्रष्टाचार को बढ़ावा देना चाहती है। सरकार को पता है कि बिना ट्रिपल टेस्ट के चुनाव नहीं कराए जा सकते। यह सरकार ट्रिपल टेस्ट कराने की दिशा में भी शांत बैठी है। झामुमो ने राजमहल से विजय हंसदा और सिंहभूम से जोबा मांझी को दिया टिकट। झामुमो ने अपने और दो सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर दिया है। पार्टी ने एक बार फिर से राजमहल से अपने सिटिंग एमपी विजय हंसदा को प्रत्याशी बनाया है। वहीं गीता कोड़ा के भाजपा में जाने के बाद झामुमो के खाते में आई सिंहभूम सीट से मनोहरपुर विधायक एवं पूर्व मंत्री जोबा मांझी को मैदान में उतारा है। जानकारी के अनुसार झामुमो के बागी विधायक लोबिन हेम्ब्रम राजमहल से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे। अब झामुमो के हिस्से आए पाँच में से चार उम्मीदवारों की घोषणा हो चुकी है। इसके पूर्व गिरिडीह से विधायक मथुरा प्रसाद महतो और दुमका से विधायक नलिन सोरेन को प्रत्याशी बनाया था। अब केवल जमशेदपुर सीट से झामुमो को प्रत्याशी घोषित करना शेष रह गया है। छत्तीसगढ़ शराब घोटाला बीजेपी पर हमलावर हुआ जेएमएम। छत्तीसगढ़ शराब घोटाला मामले में आईएएस अधिकारी अनिल टुटेजा और उसके बेटे यश को सुप्रीम कोर्ट से क्लीन चिट मिलने पर झामुमो ने केंद्र की मोदी सरकार और भाजपा पर जोरदार राजनीतिक हमला किया है। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि केवल और केवल छत्तीसगढ़ के बस्तर और हसदेवा जंगली अडानी को माइनिंग कराने के लिए एक लोकप्रिय सरकार को बदनाम किया गया। अब जाकर हसदेवा जंगल में दिखे पेड़ काटे जा रहे हैं, जंगल का सफाया किया जा रहा है। पहले चंडीगढ़ मेयर चुनाव, फिर इलेक्ट्रॉन बॉन्ड और बघेल को क्लीन चिट देने के लिए सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत आभार। अब यह साबित हो रहा है कि किस प्रकार से केंद्र की मोदी सरकार अपने बिजनेस पार्टनर को धंधा देने के लिए विपक्षी दलों को अपने पाले में करने के लिए ईडी, सीबीआई और आईटी का गलत इस्तेमाल कर रही है। ईडी ने अंबा प्रसाद से छह घंटे की पूछताछ बुधवार को फिर बुलाया। प्रवर्तन निदेशालय के समक्ष विधायक अंबा प्रसाद मंगलवार को फिर उपस्थित हुई। दोपहर के करीब तीन बजे अंबा प्रसाद ईडी ऑफिस पहुंची, जिसके बाद ईडी के अधिकारियों ने उनसे करीब छह घंटे तक पूछताछ की है। ईडी ने अंबा प्रसाद से हजारीबाग में जमीन पर अवैध कब्जा, बालू कारोबारी से उगाही और रंगदारी के लिए मनी लॉन्ड्रिंग मामले से संबंधित कई सवाल पूछे हैं। इसके बाद ईडी ने उन्हें जाने और फिर बुधवार को ईडी के समक्ष उपस्थित होने को कहा है। नए मतदाता 25 अप्रैल तक वोटर लिस्ट में दर्ज करा सकते हैं नाम। लोकसभा चुनाव 2024 में मतदान के लिए रांची लोकसभा क्षेत्र में छूटे हुए 18 वर्ष के योग्य नागरिक 25 अप्रैल तक मतदाता सूची में अपना नाम दर्ज करा सकते हैं। इसके लिए बीएलओ के माध्यम से फॉर्म छः या ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ नागरिक वोटर हेल्पलाइन ऐप डाउनलोड कर आवश्यक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बता दें, लोकसभा चुनाव में मतदान के लिए मतदाताओं को ईपिक प्रस्तुत करना रहता है। अगर किसी कारणवश मतदाता मतदान केंद्र में ईपिक प्रस्तुत नहीं कर पाते तो 12 अन्य मान्य दस्तावेज दिखाकर अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर सकते हैं। साइबर अपराधियों ने साल भर में झारखंड के लोगों से सड़सठ सौ अट्ठासी लाख ठगे। साइबर अपराधियों ने साल भर में झारखंड के दस हजार चालीस लोगों से सड़सठ सौ अट्ठासी पॉइंट नौ आठ लाख रुपए की ठगी की है। यह आंकड़ा एक जनवरी 2023 से इकतीस दिसंबर 2023 के बीच का है। साइबर क्राइम की रोकथाम के लिए जारी हेल्पलाइन नंबर समेत अन्य स्थानों पर दर्ज किए गए एक केस और शिकायतें उक्त आंकड़े की पुष्टि करते हैं। झारखंड में साइबर फ्रॉड के आंकड़ों के अनुसार अट्ठाईस सौ बयासी शिकायतों को होल्ड पर रखा गया था। वहीं ठगी की उक्त रकम में से पाँच सौ छप्पन तीन नौ लाख रुपए की राशि लियन में रखी गई थी। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने विभिन्न राज्यों में साइबर फ्रॉड को लेकर दर्ज शिकायतों और उसमें ठगी की गई रकम का आंकड़ा इकट्ठा किया है। पलामू में सौ के साथ दो घंटे कोयल पुल जाम। पलामू जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र में मनोज चौधरी हत्याकांड के आरोपी अजय चौधरी के शव को कोयल पुल पर रख परिजनों व ग्रामीणों ने शाहपुर चैनपुर सड़क जाम कर दी है। इसके बाद परिजन अजय की मौत के जिम्मेदार पुलिस अफसरों पर सख्त कार्रवाई करने और थानेदार को बर्खास्त करने की मांग करने लगे। सोमवार की देर रात रिम्स में अजय के शव का पोस्टमार्टम करा परिजन गांव लौटे थे। मंगलवार की सुबह सात बजे आक्रोशित परिजनों ने शव को सड़क पर रख पुलिस के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया है। ढुल्लू महतो ने कहा, मुझे टिकट मिलने से कुछ लोगों के पेट में दर्द। धनबाद लोकसभा सीट से भाजपा के प्रत्याशी ढुल्लू महतो मंगलवार को मैथन के मां कल्याण मंदिर पहुंचे। उन्होंने मंदिर में पूजा अर्चना की और निरसा एवं मैथन क्षेत्र में जनसंपर्क अभियान चलाया। ग्यारह कुंड मोड़ पर भाजपा के बूथ स्तरीय कार्यकर्ताओं की बैठक में शामिल हुए। उन्होंने कहा है कि केंद्रीय नेतृत्व ने जो उन पर भरोसा दिखाया है उस पर वो खरा उतरेंगे। धनबाद की जनता व कार्यकर्ताओं के लिए हर सुख दुख में खड़ा रहेंगे। मुझे टिकट मिलने से कुछ लोगों के पेट में दर्द हो रहा है। मुझ पर जितने भी केस हो जाए जनता के हक के लिए हमेशा लड़ता रहूंगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.